On connecting everyone. Hello, a very good morning to each and every one of you. सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे, right? So today we are going to see the online exam demo of CSIR NET exam. तो जो भी स्टूडेंट ये सेशन देख रहा है, चाहे आप लाइफ साइंसेस से हैं, मैथमेटिकल साइंसेस से हैं, केमिकल साइंसेस से हैं, सभी लोगों के लिए सेशन इक्वली यूजफुल है। सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे एज वेल एज शेयर कर देंगे जब तक बाकी स्टूडेंट्स यहाँ पर कनेक्ट कर रहे हैं, right? A very good morning to each and every one of you guys. Hurry up, keep on connecting, keep on connecting, we are live now, right? चलिए, क्योंकि आप लोग जैसा कि जानते हैं अभी जून में आप लोगों का हाल ही में एग्जाम है। यस कुसुम, एवरीबॉडी, देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं जून में आपका एग्जाम है और अब लेस देन वन मंथ बचा है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर पहले खुद से अटेम्प्ट करके दिखाऊंगी कि एग्जाम आपको कैसे अटेम्प्ट करना है एंड क्या गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी है। कई बार सब कुछ जानते हुए भी, सारे क्वेश्चंस के आंसर आते हुए भी जो स्टूडेंट्स पहली बार एग्जाम देने जाते हैं या फिर जिन्हें इंटरफेस के बारे में नहीं पता कि नेट का इंटरफेस कैसा आएगा, उस वजह से भी बहुत सारी गलतियां हैं जो आपकी हो जाती हैं, राइट? तो आज उन्हीं सारी गलतियों को हम सुधार लेंगे। उससे पहले I want कि सभी लोग यहाँ पर कनेक्ट कर लें। Sheikh, hello, good morning to each and every everyone and good morning, जय श्री कृष्णा, जय हिंद। I can see all your comments. A very good morning, सभी लोग कनेक्ट कर लेंगे, right? We are live now and उसी के साथ साथ सेशन को यहाँ पर लाइक, शेयर एंड जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लेंगे। Okay, good morning, good morning. और मेरी यहाँ पर आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो को शुरू से पूरा तक एंड तक देखना, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपको आज बताने वाली हूँ आज के सेशन में। Okay, good morning, good morning to each and every every one of you, right? सभी लोग यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे। उसी के साथ मैं एक ही बार मॉक यहाँ पर स्टार्ट करूंगी और मेरे बताने के बाद जैसे जैसे मैं आपको प्रोसेस बता रही हूँ उसके बाद आप खुद से भी जाकर इसे इस तरीके से गूगल से आप एक मॉक टेस्ट देकर देखना एंड then मुझे बताना इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों को सही से सारे चीजें समझ में आ गई इसके बारे में या नहीं। ओके, कुसुम, जिया, आप लोगों को एग्जाम कैसा दिखेगा वहां पर? बिल्कुल यहाँ पर हम उसको एक तरीके से उसका जो डेमो है वो आज हम यहाँ पर करने वाले हैं नेट के एग्जाम का। Good morning Mitali, Kusum, okay ma'am, fine. चलिए सभी लोग जल्दी जल्दी से कनेक्ट कर लें। नाउ इट्स टाइम, टाइम हो चुका है, right? A very good morning Kusum, Renu and I can say Asma. A very good morning to each and every one of you. सभी लोगों ने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है गाइस। सभी लोग सेशन को साथ ही साथ लाइक भी कर देंगे, सेशन को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, राइट? यहाँ से स्टार्ट करती हूँ मैं अपना सेशन। आई थिंक आप सभी लोग सेशन में आ गए हैं। चलिए, सो यहाँ से हम अपने मॉक टेस्ट को अब स्टार्ट कर रहे हैं। जितने भी स्टूडेंट्स अभी तक सेशन में नहीं आए हैं, मैं लास्ट बार बोल रही हूँ, आप जितने भी लोग यहाँ पर सेशन में आ गए हैं एक बार शेयर कर देंगे सभी के साथ, ताकि सारे लोग यहाँ पर जुड़ जाएं, कनेक्ट कर लें, राइट?
Good morning, a very good morning to each and every one of you. Then हम डेमो देखेंगे, live online demo of CSIR NET exam. Right, I can see a lot of you here. बहुत हेल्पफुल सेशन है, मुझे यही देखना था। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। Now I can see a lot of you present over here and अब सभी लोग एक एक चीज को यहाँ पर अच्छे से देखना। देखिए सबसे पहला स्टेप है, आप एन टी ए डॉट, यहाँ पर आप N T A dot A C dot in पर जाएंगे, CSIR exam को सेलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरीके से यहाँ पर मॉक टेस्ट नजर आ जाएगा। ठीक है, स्टूडेंट्स कॉर्नर में जाना है और टेस्ट प्रैक्टिस में, तो आप यहाँ से एक तरीके से अपने एग्जाम का क्या देख सकते हो, ऑनलाइन डेमो देख सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर मॉक टेस्ट पे क्लिक करोगे। जैसे ही आप मॉक टेस्ट पे क्लिक करोगे, ये आपकी एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर है, ये मॉक टेस्ट क्लियर है। यहाँ पर आपको जाना है, सेलेक्ट करना है। सबसे पहले अपना एग्जाम आपको सेलेक्ट कर लेना है, that is CSIR। मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है CSIR NET exam. Clear है। मैं वन बाय वन एक एक चीज बताते हुए आप लोगों को चलूंगी, आपको परेशान नहीं होना है, एक एक चीज देखते चलिए। देखिए देन आपको पेपर सेलेक्ट करना है। अभी मैं सबसे पहले केमिकल साइंस के लिए बताती हूँ, सिमिलरली मैं लाइफ और मैथमेटिकल साइंसेस के लिए भी आपको यहाँ पर दिखा दूंगी सेम चीज। ठीक है, चलिए हम केमिकल साइंस पर क्लिक करते हैं। एंड जब आप एग्जामिनेशन डे पर जाएंगे आपको कुछ ऐसा ही नजर आएगा, आपका ये सेलेक्ट हो रखा होगा यहाँ से। आप जब एग्जामिनेशन वाले डे जाते हो तो आपको एक सिस्टम नंबर अलॉट हुआ होता है, यहाँ पर आपकी सिस्टम आईडी लिखी होती है, यहाँ पर आपका नेम लिखा हुआ होता है। ठीक है, एंड उसके बाद यहाँ पर आपकी फोटोग्राफ और एंड जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप अपीयर कर रहे हो वो यहाँ पर लिखा होता है, राइट। तो अगर किसी स्टूडेंट को कई बार क्या होता है कि बहुत ही rare of the rare chances में ऐसा होता है, बट समटाइम्स गलती से ऐसा देखा गया है कि आपका ग-, गलती से यहाँ पर सब्जेक्ट नेम अलग आ गया। ठीक है, तो उसके लिए आपको एंड में एग्जाम जब तक शुरू होगा जब तक वेट करने की जरूरत नहीं है। मैच कर लो कि जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है एंड आपका जो नेम है और जो सब्जेक्ट नेम है वो मैच कर रहा है या नहीं। सबसे पहले आपको अपने सिस्टम पर जाकर यही चीज मैच करनी होती है। क्लियर है? एंड स्टूडेंट सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे यार, ठीक है, लाइक कर दो, शेयर कर दो। मैं यहाँ से सेशन को स्टार्ट कर रही हूँ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपका user name and password, generally password आपको जिस भी लैब में आप एग्जाम देने जाओगे, जहाँ भी सेंटर पड़ेगा, वो आपको पासवर्ड वहीं पर बताएंगे कि पासवर्ड क्या है। इसके लिए आपको अलग से परेशान नहीं होना है। देन आप यहाँ पर लॉग इन पे क्लिक करते हैं। ठीक है, जैसे आप लॉग इन पे क्लिक करेंगे, देखिए आपको यहाँ पर देखिए सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस दिखे दिखेंगे यहाँ पर कि इस तरीके से आपको नजर आएगा जो क्वेश्चन आपने विजिट नहीं किया है। अगर आपने कोई क्वेश्चन देख लिया है बट आंसर नहीं किया है तो वो रेड कलर में नजर आएगा। अगर किसी क्वेश्चन को आपने आंसर कर चुके हो आप लोग तो वो आपको ग्रीन कलर में नजर आएगा।
कोई क्वेश्चन जो आपने आंसर नहीं किया है बट आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन शायद मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो हम उसे मार्क फॉर रिव्यू कर देते हैं कि यार ये क्वेश्चन मुझे एक बार दोबारा से देखना है, शायद मैं अप्रोच कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो आपको यहाँ पर मार्क फॉर रिव्यू कर देना है। इसका ऑप्शन अभी आगे आएगा पर्पल कलर में। एंड कई बार क्या होता है, हम किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं बट एंड में हमें लगता है शायद इसमें कुछ गलती हो सकती है, एक बार रीचेक करना है, तो आप यहाँ पर answered and mark for review कर देंगे, ठीक है। अगर आपने कोई क्वेश्चन आंसर करके मार्क फॉर रिव्यू पे लगाया है तो ये एक गलती है जो कई सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि अगर हमने आंसर करके मार्क फॉर रिव्यू पे लगा दिया तो वो क्वेश्चन काउंट नहीं होगा। ऐसा नहीं है, पर अगर आपने क्वेश्चन किया और उसे मार्क फॉर रिव्यू कर दिया कि मैं एक बार इसे दोबारा गो थ्रू करूंगी, तो वो क्वेश्चन आपका काउंट होता है। क्लियर है? जब भी आपकी शीट इवेल्युएट होगी तो वो वाला क्वेश्चन आपका यहाँ पर इवेल्युएशन में काउंट होगा। ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। मधुमिता, मोनी, एवरीबॉडी, ठीक है। इसके बाद अभी हम चलते हैं यहाँ से अपना पेपर स्टार्ट करेंगे। देखिए इसके बाद आपको यहाँ पर ये सारे इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेने हैं, आपको सारे इंस्ट्रक्शंस यहीं पर गिवन होंगे। इसके बाद आप क्लिक करोगे I have read कि मैंने सारी चीज़ें गाइडलाइंस पढ़ दी हैं, और यहाँ से जैसे आप प्रोसीड करोगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका ये जो एग्जाम का ये है वो स्टार्ट हो जाएगा। एंड यहाँ पर आप लोगों को जैसे कि एग्जाम का दिख रहा है, यहाँ पर टाइम दिख रहा है, मॉक टेस्ट में टाइम दो घंटे का है, जनरली आपका टाइम कितना होता है, तीन घंटे का पेपर होता है, राइट। तो देखिए यहाँ पर आपके पास जैसे कि पेपर में आपके पास 120 क्वेश्चंस आते हैं, इस तरीके से आपके पास उतने ही 120 क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पर जो आधे स्टूडेंट्स को डाउट रहता है कि मैम कि नेट के एग्जाम में क्या हमारे क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में आएंगे या हिंदी में आएंगे, हम हिंदी मीडियम से, हम इंग्लिश मीडियम से हैं। तो एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखो, हमेशा एक ऑप्शन होता है स्विच करने का कि आप इंग्लिश से हिंदी में स्विच कर सकें। क्लियर है? देखिए अगर क्वेश्चन इंग्लिश में आ रहा है और इसी को मैंने हिंदी में स्विच कर दिया तो ये क्वेश्चन हिंदी में हो गया, यस और नो। तो हर क्वेश्चन में देखिए इंटरफेस ऐसा ही रहता है, क्या पता ये ऑप्शन आपका यहाँ पर भी आ सकता है, हर क्वेश्चन के ऊपर भी आता है। तो ये चीज आप लोगों को थोड़ा देख लेना, बट मोर और लेस ये इससे मिलता जुलता ही होगा इंटरफेस। क्लियर है? अब यहाँ पर हम इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए लेट सपोज है कि मुझे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर लगा कि इस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर थ्री है, राइट। अगर मुझे लगा कि इस क्वेश्चन का आंसर थ्री है तो मैं क्या करूंगी, सेव एंड नेक्स्ट, ठीक है। सबसे पहले बात ये चीजें आप लोग ध्यान रखना कि सेव एंड नेक्स्ट करना है। अगर आप डायरेक्टली नेक्स्ट पे चले जाओगे तो आपका वो क्वेश्चन मार्क नहीं हुआ है, ये चीज का आपको ध्यान रखना है। Nancy, a very good morning, good morning to each and every one of you. यहाँ पर मुझे लाइक्स बहुत कम नजर आ रहे हैं और वॉचिंग बहुत ज्यादा है, तो सभी लोग पहले सेशन को लाइक कर देंगे एंड शेयर भी कर दो, बहुत यूजफुल सेशन है ये। जनरली आप लोग ये छोटी छोटी गलतियां कर देते हो और आपको पता भी नहीं होता। Let's suppose से कि सेकंड क्वेश्चन मुझे आता था, मैंने इसका आंसर थ्री लगाया, बट मुझे लग रहा है कि यार इसमें थोड़ी सी कुछ गलती हो सकती है, मैं इसे एंड में क्या करूंगी, एक बार रिव्यू करूंगी, ठीक है। तो आपको mark for review and next करना है, ठीक है।
आपने क्या किया, उस क्वेश्चन को मार्क कर दिया फॉर रिव्यू एंड नेक्स्ट किया। यहाँ पर इस वाले क्वेश्चन का थ्री आपने यहाँ पर मार्क कर लिया and save and mark for review करना है। देखिए ये ध्यान रखना, mark for review and next, and यहाँ पर आंसर को भी सेव करना है, तो आंसर को save and mark for review. तो देखिए जब आपने आंसर कर दिया होगा तो पर्पल में ग्रीन ग्रीन नजर आएगा, राइट। जिस दिन आपका एग्जाम होगा वो आपको दिखा देंगे। कई बार गोल की जगह आपको फ्लैग बना हुआ आता है, ठीक है, कई बार यहाँ पर गोल आइकन्स की जगह फ्लैग्स बने हुए आते हैं, तो वो कौन सा वो है वो आपको वहां पर एग्जामिनर बता देंगे कि वेदर आपको फ्लैग्स देखने हैं या फिर आपको ऐसे गोल गोल डॉट्स नजर आने वाले हैं। तो ये इंस्ट्रक्शंस में ये सब चीजें, तो mark for review and next कैसे करते हैं ये सब आई थिंक आपको पता लग गया होगा। मैम एग्जाम में कितने पहले एंट्री होती है, आप लोग फॉर अ सेफर साइड जो आपका रिपोर्टिंग टाइम है उससे हाफ एन आवर पहले पहुंच जाना, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए, लेट सपोज से मुझे क्वेश्चन नहीं आता तो मैं क्या करूंगी, सिंपली यहाँ पर मैं इसको स्किप करके नेक्स्ट पे चली जाऊंगी, राइट। अगर मैं सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पर जाऊंगी, question number four, just a second, okay yes, यहाँ से मैं क्वेश्चन नंबर फोर पर आ गई। देखिए अब एक चीज आप लोगों को ध्यान से समझनी है, वो ये है, ऐसा नहीं है कई बार कई स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि वो क्या करते हैं क्वेश्चन वाइज। जैसे फिफ्थ क्वेश्चन है, अब मैंने क्वेश्चन देख लिया, मुझे आंसर नहीं करना तो मैं यहाँ से भी नेविगेट कर सकती हूँ कि सिक्स क्वेश्चन मुझे आता है या नहीं। तो आप जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को कैसे देखोगे, राइट। अगर आप हर क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा रीड करोगे फिर सोचोगे, तो अगर आपको लग रहा है कोई क्वेश्चन आपको नहीं आता है, आपने क्वेश्चन देखा आपको नहीं आ रहा है क्वेश्चन, क्योंकि आपके पास यहाँ पर चॉइस है ट्वेंटी में से फिफ्टीन क्वेश्चन करने, अगले में फोर्टी में से थर्टी फाइव एंड then sixty में से ट्वेंटी फाइव। तो अगर आपको लग रहा है कि मुझे ये क्वेश्चन नहीं करना है तो आप डायरेक्टली उस क्वेश्चन को देखकर क्या कर जाओगे, आगे बढ़ जाओगे यहाँ से। क्लियर है? अच्छा, अब ऐसा नहीं है कि अगर आपने सेवेंथ देखा है तभी आप एट्थ पर आओगे। अगर आपका मन है पार्ट सी से शुरू करने का तो पहले आप एटी टू क्वेश्चन से स्टार्ट करो, राइट। पहले आप डायरेक्ट एटी थ्री क्वेश्चन देख सकते हो कि ये क्वेश्चन आता है या नहीं, तो आप इंटरनली भी नेविगेट कर सकते हो। क्या किसी को कोई डाउट है यहाँ पर? किसी को कोई डाउट है? अभी कोई फीचर है जो किसी को समझ नहीं आया तो वो मुझसे पूछ लो। एंड जैसे ही आप आंसर मार्क करते हो उसी टाइप से आपको आंसर मार्क करना है एंड आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। क्लियर है? अच्छा, अब एक चीज यहाँ पर सुन लो, लेट सपोज से वन हंड्रेड फिफ्थ क्वेश्चन मैंने देखा, मुझे इसका आंसर लग रहा है कि इसका आंसर टू होगा, मैंने यहाँ पर टू लगा दिया। क्लियर है? अब अच्छा एक चीज यहाँ पर देखो आप लोग, ठीक है, वन हंड्रेड फिफ्थ मैंने लगा दिया, इसे मैंने सेव एंड नेक्स्ट कर दिया या फिर मैंने save and mark for review कर दिया। तो देखिए save and mark for review वाला जो आंसर है ना, जिसका आपने आंसर लगाया है बट आपने डाला है कि मैं इसे बाद में रिव्यू करूंगी, तो ये वाला क्वेश्चन भी आपका काउंट होगा मार्किंग में, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, एक डाउट और स्टूडेंट्स का आता है, मैं सारे डाउट्स यहाँ पर कंसिडर कर लूंगी।
कई बार क्या होता है कि 60 में से, ठीक है, 60 में से आपको 25 क्वेश्चंस करने होते हैं। आई थिंक ये सब तो आप लोगों को पता ही है कि आउट ऑफ 60 आपको 25 क्वेश्चंस करने होते हैं, राइट, पार्ट सी में। तो कई सारे स्टूडेंट को डाउट आता है, देखिए जब आप एग्जाम में देखोगे तो ऊपर लिखा होता है part A, part B and part C. तो जैसे आप डायरेक्टली पार्ट सी पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कई सारे स्टूडेंट्स का डाउट होता है कि मैम हमने 26 क्वेश्चन कर दिए तो क्या होगा, राइट। हमने अगर ज्यादा क्वेश्चन कर दिए, 26 क्वेश्चन कर दिए तो क्या होगा। तो स्टूडेंट जो आपके पहले लेट सपोज से पार्ट सी 88th क्वेश्चन से स्टार्ट हुआ आपका, ठीक है, तो यानी कि 80, 81, लेट सपोज से आपने यहाँ तक 60 अपने 25 क्वेश्चन कर दिए और जो 26 आखिरी क्वेश्चन होगा ना वो आपका काउंट नहीं होगा, वो पार्ट सी में पहले से लेकर 25 तक क्वेश्चंस काउंट कर लेंगे और 26 नहीं होगा। मैम अगर सेव कर दिया तो फिर, फिर यस वो कर सकते हो आप। लेट सपोज से आपने 2 कर दिया, राइट, एंड आपने कर दिया सेव, आपने इसको सेव एंड नेक्स्ट कर दिया, राइट। अब आपको 84 का आंसर चेंज करना है तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, क्लियर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपने क्या किया, क्लियर पे क्लिक करा, अब 2 ऑप्शन लगा दिया एंड सेव एंड नेक्स्ट कर दिया। क्लियर है, समझ में आया? तो ऑप्शन आता है वहां पर क्लियर करने का, ठीक है। अगर आंसर जो आपने सेव किया है वो चेक कर लेना, ग्रीन में आएगा। कई बार क्या होता है स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए ऐसे गलती ये हो जाती है, थर्ड करके और देन नेक्स्ट कर देते हैं, यहाँ पर थर्ड करके आप लोग क्या कर देते हैं, नेक्स्ट कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपने मार्क तो करा हुआ है पर वो सेव नहीं है, तो हमेशा जब भी वो सेव एंड नेक्स्ट होगा तो उसके बाद वो वहां पर शो करेगा कि आपका आंसर हो चुका है mark. Ma'am if answer and mark for review will become wrong, हाँ अगर आपने आंसर किया, लेट सपोज से कि मैंने क्वेश्चन आंसर किया, ठीक है, मैंने क्वेश्चन थर्ड लगाया and save and mark for review कर दिया, ठीक है, तो 86 में ये क्वेश्चन काउंट होगा आपका, ठीक है, एंड अगर ये क्वेश्चन गलत होगा तो नेगेटिव मार्किंग लगेगी, राइट। नेगेटिव मार्किंग जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है वो वही रहेगा, ठीक है। ये आपने अपने कन्वीनियंस के लिए मार्क फॉर रिव्यू करा है कि मैं इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा से देख लूंगी, बट आपने आंसर किया हुआ है इस क्वेश्चन को तो वो आपका काउंट हो जाएगा। अब कई सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि 26 क्वेश्चन करने के बाद कई सारे क्वेश्चन आंसर लगा लगा के छोड़ देते हैं मार्क फॉर रिव्यू के लिए, और उनके वो वाले क्वेश्चंस काउंट हो जाते हैं क्योंकि एग्जामिनर तो बाय सॉफ्टवेयर 1 टू 25 आपके कंसिडर कर लेगा। अब आपने उसमें चाहे बीच में मार्क फॉर रिव्यू आंसर लगा लगा के छोड़ रखे थे, आप सोचोगे काउंट नहीं होंगे, बट वो भी काउंट हो जाते हैं, जिस वजह से कई बार क्या होता है कि ना पता होते भी मार्क्स कट जाते हैं। Save and mark for review 25 में काउंट होगा ना? यस यस, आपको उतने ही नंबर ऑफ क्वेश्चन करने हैं जितने आपसे पूछे गए हैं। क्लियर है यहाँ पर? अगर आपने सेव किया है, राइट, वही मैं आपको बोल रही हूँ, save and mark for review आपको कैसा नजर आएगा, पर्पल, उसके अंदर आपने मार्क करा हुआ है तो वो आपको अंदर ग्रीन से नजर आ रहा है, राइट। क्लियर है?
ठीक है मैम, नेगेटिव मार्किंग कितने की है? तो पार्ट सी में जो नेगेटिव मार्किंग है आपकी है, अ, वन मार्क्स, क्योंकि एक क्वेश्चन आपको फोर मार्क्स देकर जाएगा, और पार्ट ए और पार्ट बी में ये वैल्यू है पॉइंट फाइव। क्लियर है? क्लियर है सभी को? अब किसी को केमिकल साइंस में कोई डाउट है तो मुझे बताओ, वरना मैं लाइफ साइंस का भी एक बार दिखा देती हूँ पोर्टल। किसी को कोई डाउट है? एक बार लाइफ का भी देखें मैम, अगर कैंसिल करना हो तो, तो देखो यहाँ पर देखिए, लेट सपोज से आपको आंसर नहीं आता, क्लियर कर दो ना, क्लियर कर दिया मैंने यहाँ पर। साइंटिफिक कैलकुलेटर इधर आता है, यहाँ पर हर क्वेश्चन के साइड में यहाँ आता है, ठीक है, इधर आता है, इधर, इधर वाली साइड आता है, यहाँ पर आपको गिवन होगा, राइट। थोड़ा सा और मैं इसे स्क्वीज कर देती हूँ। ये जो अगर आपका इंटरफेस है ना, राइट, इधर आता है आपका साइंटिफिक कैलकुलेटर। क्लियर है? ठीक है, ओके। अब मैं आपको yes now I am going to show you for the life sciences, ठीक है, उनका भी देख लेते हैं। यहाँ पर सबमिट जब आप करोगे ना, जब आपका एग्जाम टाइम ओवर होता है, ये बाय डिफॉल्ट तभी सबमिट पर क्लिक होगा, आप ऐसा नहीं है कि पहले सबमिट कर सके, राइट। तो आप जब सबमिट करते हो तो दिखाता है आपको वन ट्वेंटी करने थे, आपने कितने आंसर करे, और आंसर और जो आपने कितने आंसर नहीं किए बिल्कुल भी, और कितने आपने मार्क्ड फॉर रिव्यू करे। ये मार्क्ड फॉर रिव्यू वो हैं जिनका आपने आंसर नहीं लगाया था और छोड़ दिए थे, राइट। चाहे आपने मार्क फॉर रिव्यू करके आंसर लगाया हुआ है, चाहे आपने नॉर्मल आंसर लगाया हुआ है, वो सारे आंसर में ही काउंट होंगे। ये बात आपको याद रखनी है, वो ध्यान रखना है। अनिका वन टू थ्री फोर कितने हो गए, राइट, क्लियर है। चलिए, तो यहाँ पर अब आपने येस कर दिया तो आपका टेस्ट सबमिट हो गया, व्यू, व्यू रिजल्ट। तो यहाँ पर आपके मार्क्स आ रहे हैं एग्जैक्टली, ठीक है। यहाँ पर तो आपके मार्क्स आ रहे हैं कि आपका स्कोर नाइन आ चुका है, बट ऐसा वहां पर इतनी जल्दी आंसर नहीं आएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखते हैं दोबारा से, ठीक है, अब हम यहाँ पर दोबारा से देखते हैं। अभी रुक जाओ, आराम से देखेंगे सबका, यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। लेट सपोज से मैं यहाँ पर एक सेकंड थोड़ा रिफ्रेश कर लेते हैं इसे, आई थिंक हैंग हो गया है, राइट। चलिए स्टूडेंट एंड यहाँ पर है आपका मॉक टेस्ट, सेलेक्ट कर लेते हैं अगेन CSIR, देखना अब इसे लाइफ साइंसेस। देखिए लेट सपोज से मैंने स्टार्ट किया अगेन लॉगिन, यहाँ पर भी स्टोरी सेम ही है, प्रोसीड करा हमने, प्रोसीड, ओके। यहाँ पर आपको I have read पर क्लिक करना है, प्रोसीड, ठीक है। तो इधर भी देखोगे तो आपका वही सेम इंटरफेस है, तो इंटरफेस में कोई डिफरेंस नहीं है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैम दोनों के इंटरफेस में कोई डिफरेंस है तो वो सेम ही है, आप लोग यहाँ देख सकते हो। आपके पास जो लैंग्वेज में ऑप्शन आता है, आप पूछते हो कि मैम लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं या नहीं, तो आई थिंक आप लोगों को वो बात समझ में आ गई होगी कि लैंग्वेज चेंज की जा सकती है, राइट। इंग्लिश से आप हिंदी में जा सकते हो, तो क्वेश्चन देखो आपका हिंदी में बदल जाएगा, एंड अगर आप इंग्लिश में क्लिक करोगे तो क्वेश्चन आपका इंग्लिश में आएगा, राइट।
जिस तरीके से आप चलते हो आपको उसी तरीके से चलते हुए जो, जो भी आपने क्वेश्चन आंसर किया, नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन अगर आप लोगों ने लेट सपोज से यहाँ पर लगाया नाइन्टी थ्री क्वेश्चन, और मुझे इसका आंसर लेट सपोज से क्या लगा, मुझे इसका आंसर लग रहा है कि स्टेटमेंट नंबर फोर सही है, तो अगर मुझे आंसर आता है तो मैं सेव एंड नेक्स्ट कर दूंगी, राइट। या फिर अगर मैंने नाइन्टी टू क्वेश्चन देखा मुझे नहीं आया तो मैं क्या कर दूंगी, सिंपली नेक्स्ट पर चली जाऊंगी यहाँ से। क्लियर है? इस तरीके से आप मूव कर सकते हो। हाँ, मॉक वाला ये आप लोग एक बार सॉल्व कर लेना, राइट। जो ये नेट का जो मॉक होता है ना, ये ऑलरेडी प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन होते हैं इसमें, ठीक है। तो सारे पीवाईक्यूज को मिलाकर ये मॉक बनाया गया होता है, तो आप इस मॉक को आज सभी लोग जाकर दे लेना पॉजिटिवली। क्लियर है? और किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता सकता है। Anybody else have any doubt can tell me now. Calculator आप फिजिकली नहीं लेकर जा सकते, आपको स्क्रीन पर ही मिलेगा अगर मिलेगा तो, ठीक है। अगर कैलकुलेटर स्क्रीन पर होगा मतलब आपको गिवन है, आप घर से अपना कैलकुलेटर लेकर नहीं जा सकते हैं। ओके, क्लियर है? किसी को कोई डाउट है तो मुझसे पूछ लीजिए। Anybody has any kind of doubt now can ask me. कोई डाउट नहीं है? क्लियर है? ठीक है, अगर कोई डाउट आता है तो मुझे इस वीडियो के फीडबैक में जरूर बताना। यूजर मैम नहीं देते हैं क्या? जो यूजर नेम है आपका यहाँ पर देखिए, जो कैंडिडेट नेम है, जो आपका नाम है वो यहाँ पर नजर आएगा, और आपको आपका कोर्स नेम और आपका सब्जेक्ट नेम और आपका जो टाइम है। अच्छा, वॉच अलाउड नहीं होती है एग्जाम में, ये चीज़ देख लेना, क्योंकि वॉच ऑलरेडी यहाँ पर गिवन होती है कि कितना टाइम लेफ्ट है, तो आपको किसी और से पूछने की जरूरत नहीं है। कई सारे स्टूडेंट एग्जाम के बाद आते हैं और बोलते हैं कि मैम हमें पता ही नहीं था कि यहाँ पर एग्जाम में क्या कहते हैं वॉच भी थी, ठीक है। वो एग्जाम में परेशान हो रहे होते हैं और घड़ी ऊपर ही होती है, थोड़ा सा ध्यान दे लेना स्क्रीन पर, ठीक है। तो सारे फीचर्स गिवन है, आप यहाँ से स्विच कर सकते हो, आपको जिस तरीके से जाना है वो मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। लैंग्वेज स्विच हो जाएगी, यहाँ पर कैलकुलेटर अगर प्रोवाइडेड होगा तो यहाँ पर कैलकुलेटर दिख जाएगा बना हुआ आइकन, एंड यहाँ पर आपको टाइम दिख जाएगा। क्लियर है? Okay, thank you so much. कैसे यूज करेंगे कैलकुलेटर, इसका मैंने वीडियो बना के डाला हुआ था, मैं लिंक शेयर कर दूंगी आप लोगों के साथ इसका, ठीक है, मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर आप लोगों के साथ। Okay, so that is it, thank you you all. अगर कोई भी डाउट आता है तो मुझे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बनाना बता देना, मैं शॉर्ट वीडियो आपको एक बनाकर उसके ऊपर भेज दूंगी, अपलोड कर देंगे हम चैनल पर, ताकि जिसमें मैं सारे डाउट्स आपके ले लूंगी। Okay, so thank you all, take care. अब एक डेमो हो चुका है, आज घर जाओ, जाकर डालो N T A dot N I C dot in, ठीक है, वहां से जाकर आप सभी लोग ये मॉक टेस्ट दें।
वो खुद ही आपको ऑटोमेटिकली आएगा, आपको मैच करना होगा दिव्या, आपको उसके लिए कुछ नहीं करना, वो खुद ही आपने एग्जाम में सब कुछ दिया हुआ है, वो खुद ही आ जाएगा, राइट। आज इस मॉक टेस्ट को लगाकर देखो कितने मार्क्स आप लोगों के बन रहे हैं, वहां से आप लोग एक बार इसे वेरीफाई कर लेंगे। Okay, thank you so much, take care everybody. और एग्जाम में एक महीना है तो अभी एक महीने तक अपने दिमाग को प्रिपेयर कर लो किस तरीके से अटेम्प्ट करना है, सारे फंक्शंस देख लो क्योंकि एग्जाम डे पर आधे फंक्शंस ढूंढने में ही टाइम निकल जाता है और टाइमर यहाँ पर है, ठीक है। सो दैट इज इट, अच्छे से पढ़िए, आगे बढ़िए। Thank you so much, take care. Yes, मैं सेंड कर दूंगी आप लोगों को। ओके, मैं सेंड कर दूंगी। Thank you so much Jasmine and students. यहाँ पर जो भी फीडबैक है मुझे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बताना है और सेशन हेल्पफुल लगा है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। Thank you so much, take care.